Hello everyone, today we will discuss Henry Louis Vivian Derozio और जिनका वर्क था the early voice of identity. M G ten का टॉपिक है ये। इस एम जी टेन का जो चैप्टर नंबर टू है beginning of Indian English writing, उसी का ये पार्ट है एक। सो डिस्कस करते हैं सबसे पहले डेरोजियो के बारे में, बायोग्राफी को डिस्कस करेंगे और इनका जो वर्क था, जो इनका मोमेंट था, जो कॉलेज में इनका पॉइंट ऑफ व्यू था एजुकेशन को लेके, इंडिया को लेके, उसके बारे में डिस्कस करेंगे हम इसमें। हेनरी का बॉर्न हुआ था 18 अप्रैल 1809 में and he was died on 26 December 1831। ये एक इंडियन पोइट थे और पोइट के साथ साथ ये एक असिस्टेंट हेडमास्टर थे, headmaster of Hindu college in Kolkata. He was a radical thinker of the time that one first Indian educator to explore Western learning and science among the young men of Bengal. So this is the situation on that time when we are under the Britishers. So इन्होंने ही जो वेस्टर्न का लर्निंग सिस्टम था या एजुकेशन सिस्टम था या जो उनकी साइंस थी, जो टेक्नोलॉजी की वो बातें करते थे, उन उन बातों को, उन साइंस की बातों को या फिर जो उनका लर्निंग का स्टाइल था, उन्होंने एक्सप्लोर किया इंडियंस में, बंगाल में बेसिकली, क्योंकि ये उस टाइम पे बंगाल में थे। अगर हम डेरोजियो के बारे में थोड़ा सा जानें तो बॉर्न एंड डेथ की बात हम कर चुके हैं, जिनका ऑक्यूपेशन वो एक टीचर थे, एक पोइट थे और एक सजेशर भी थे। वो सजेशन देते थे जब वो कॉलेज में पढ़ाते थे। उनकी जो लैंग्वेज थी वो बंगाली और इंग्लिश दोनों थी, क्योंकि बंगाली जो कि उनका जहाँ पे वो रहते थे उनका नेटिव प्लेस था और इंग्लिश उनको पसंद था या फिर वो इन्फ्लुएंस से इंग्लिश से। उनके अगर हम जॉनरा की बात करें तो एकेडमिक और एजुकेटर दोनों ही थे और इनके पास जो सिटीजनशिप थी वो ब्रिटिश इंडिया की थी। और ब्रिटिश इंडिया क्यों बोला है? क्योंकि उस टाइम पे इंडिया में ब्रिटिशर्स का ओवर रूल था, तो यहाँ पे इंडिया ना बोल के ब्रिटिश इंडिया बोला गया है। अगर हम इनके कुछ फेमस वर्क्स की बात करें जो बहुत ज़्यादा फेमस हुए तो वो था to India my native land, the harp of my country और glory the past of India. तो ये जो वर्क हैं इनके, जैसे कि ये जो वर्क है इनका to India my native land, इसमें इन्होंने बताया है कि किस तरह से जो इंडिया है उसकी ब्यूटी है उसकी बात की है। और ये इनका फेमस वर्क था और हाईलाइटेड भी बहुत ज़्यादा हुआ और ये जो एलाइट पीपल थे बंगाल के उन तक पहुंच गया था इनका वर्क। जो इनका राइटिंग स्ट्रक्चर था या फिर हम कह सकते हैं जो इनकी राइटिंग टेक्निक्स थी, उसने जो एलाइट एजुकेटर्स थे उनको अट्रैक्ट कर लिया था। और दूसरा रीज़न ये भी था कि जो डेरोजियो थे इनके जो फादर वो इंडिया से थे, लेकिन जो इनकी मदर थी वो पुर्तगाल से बिलोंग करती थी, बट जो डेराजियो थे वो इंडिया को ही अपनी कंट्री मानते थे और इन्होंने जो पोइट्री वर्क किया ये बहुत ज़्यादा रोमांटिसिज्म से अट्रैक्टेड थे और जो रोमांटिक पोइट थे, जो पोइट्रीज़ लिखते थे, उनसे बहुत ज़्यादा पैशनेट हुए थे और इन्होंने अपना वर्क जो है बेसिकली रोमांटिक पोइट्रीज़ को दिया। जैसे कि आप देख सकते हैं to India my native land या फिर द ग्लोरी ऑफ पास्ट, इसमें भी डिस्कस किया। जो आपकी एम ई जी सेवन की बुक है उसमें हमने इनकी तीन पोइट्रीज़ को डिस्कस किया है, कवर किया है, जो कि आपके सिलेबस में है अगर आपने एम ई जी सेवन को लिया है तो सेकेंड ईयर में। तो आप इनके बारे में जानने के लिए, इनका राइटिंग वर्क जानने के लिए या इनका स्टाइल जानने के लिए उसको एक बार देख सकते हैं। अगर आपके सिलेबस में है तो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए भी हेल्पफुल है। इनकी डेथ हो गई थी कॉलरा की वजह से, तो ये बहुत शॉर्ट टाइम के लिए ही थे, लेकिन फिर भी जितने भी टाइम इनका राइटिंग वर्क था इन्होंने बहुत ज़्यादा पैशनेटिंग वर्क किया और इंटेलेक्चुअली हम कह सकते हैं एक्सप्लोर किया। अगर हम इनकी अर्ली लाइफ की बात करें तो जो इनका बॉर्न हुआ था एटीन अप्रैल 1809 में, इस टाइम पे ये कोलकाता में इनका बॉर्न हुआ था। एंड his parents वो फ्रांसिस डेराजियो, अ क्रिश्चियन, क्रिश्चियन थे ये, और जो इनकी मदर थी वो पुर्तगीज़ की ऑफिस वर्कर थी जिनका नाम था सोफिया जॉनसन डेराजियो। और जो इन, लेकिन जो इनका अट्रैक्शन था वो बेसिकली इंडिया से ही ज़्यादा था। इसके बाद जो इनका स्टार्टिंग का एजुकेशन है, बेसिकली अगर हम बात करें सिक्स टू फोर्टीन ईयर्स की, तो इनका धर्मातला अकेडमी स्कूल में हुआ था। He later praised his early schooling, और स्टार्टिंग से ही जो इनका एजुकेशन सिस्टम था या जो इनका पढ़ने के टूवर्ड्स एक इंटरेस्ट कह सकते हैं वो डेवलप था और इनको कई स्कॉलरशिप मिली। इनका एक हम कह सकते हैं चॉइस था कि ये इंडियन को पढ़ाना चाहते थे, और जैसे कि हमने बाद में डिस्कस किया कि ये एक कॉलेज में भी as a assistant teacher work करते हैं। At the age of fourteen Derozio left school, और स्कूल को छोड़ के ये थोड़ा काम पे आए। And he initially joined his father's office in Kolkata. So इसमें कोई बात नहीं है, बिकॉज ऐसा होता है कि जो फादर कर रहा है उसका बेटा भी बड़ा होकर उसके काम को हैंडल करता है, तो सेम डेराजियो ने भी ऐसा किया। Then shifted to his uncle's indigo factory in Bhagalpur. तो इस तरह से जो उनका चेंजमेंट था, जो उनका फैमिली लाइफ था, पहले वो अपने पापा के पास जाते हैं, आफ्टर दैट वो अपने अंकल के काम में हाथ बटाते हैं, तो ये एक नॉर्मल पीपल की तरह ही था। लेकिन अगर हम बात करें उनके पोइट्रिक व्यू की, तो ही inspired by the scenes beauty of the bank of river Ganga. तो जब वो रिवर गंगा की ब्यूटी से इंस्पायर हुए, then he started writing poetry. और जो इन्होंने सबमिट किया इंडिया गैजेट नाम से, his poetry career begins to flourish with poem published in multiple newspaper and periodicals in 1825। और धीरे धीरे ही जैसे जैसे इनका राइटिंग वर्क था वो ब्लो करने लगा, फ्लो करने लगा, और जैसे कि फ्लावर्स ब्लूम करते हैं उसी तरह से जो इनकी पोइटिक वर्क था वो ब्लूम करने लगा इन इंडिया।
In 1827, when Derozio was at the age of eight, in 1827, when Derozio was at the age of 18, 18 की एज में ही the editor John Grant took notice of his poetry. और जैसे ही एडिटर जॉन ग्रांट की नज़र इनकी पोइट्रीज पे गई तो उन्होंने ऑफ़र कर दिया he offering to publish a book of his work and inviting him to return to Kolkata. He soon became an assistant editor for Grant as well as publishing in several other periodicals. क्योंकि जो जॉन ग्रांट थे वो इनके वर्क से, इनका राइटिंग टेक्निक से बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस हुए थे। And founding his own newspaper, और उन्होंने देखते ही देखते अपना एक अपना न्यूज़पेपर फाउंड कर लिया जिसका नाम था द कलकत्ता गैजेट। अब हम बात करते हैं कि जब वो कॉलेज में थे या फिर जब कॉलेज में गए तो फिर जब उन्हें अपॉइंट किया गया तब उनके क्या व्यूज़ थे स्टूडेंट्स को लेकर, इंडिया को लेकर या इंग्लिश को लेकर। इन्होंने ज्वाइन किया है 1826 at the age of 17 he was appointed teacher in English literature and Hindi and history at the New Hindu College. आप देख सकते हैं 17 की एज में इन्होंने ज्वाइन कर लिया था एज अ टीचर। बट ये उस टाइम की बात है जब इंडिया में इतने ज़्यादा एजुकेटेड लोग नहीं थे। उस टाइम पे अगर आपने आपका एजुकेशन थोड़ा बहुत हो जाता था तो आप as a teacher, as a lecturer appoint हो जाते थे। लेकिन अगर आप प्रेजेंट डेज पे देखेंगे तो ट्वेल्थ, अगर at the age of seventeen की बात करें तो बच्चा तो सिर्फ ग्रेजुएशन में होता है और आज के स्ट्रगल को आप देख ही सकते हैं। बट ये उस टाइम की बात हो रही है जब एजुकेशन सिस्टम बहुत लो था, तो जो पढ़े लिखे लोग होते थे वो सक्सेस हो जाते थे। Derozio's intense zeal for teaching and his interaction with students creating a sensation at Hindu College. तो जो उनका एज अ टीचर भी इंटरेक्शन था वो बहुत अच्छा था। एज अ स्टूडेंट अच्छा होना एक अलग बात होती है, लेकिन जब आप एज अ टीचर रिएक्ट करते हैं, जब आप अपने बच्चों को पढ़ाते हैं तो उन बच्चों को सेटिस्फाई रखना, दूसरी बात उनको राइट डायरेक्शन प्रोवाइड करना और उनके लिए लॉयल रहना बहुत बड़ी बात होती है किसी भी टीचर के लिए। He organized debate where ideas and social norms were freely debated. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो भी कॉलेज की बातें हो रही है, जो कॉलेज से रिलेटेड हो रहा है। उनको बहुत अच्छा लगता था डिबेट्स को ऑर्गेनाइज़ करना, क्योंकि डिबेट ऐसा ऐसा फील्ड होता है जहाँ पे जो स्टूडेंट होते हैं वो अपने आइडियाज़ को, अपने सोशल नॉर्म्स को फ्रीली होके एक्सप्लोर करते हैं। In 1828 he motivated student to form a literary and debating club called the Academic Association. वो हमेशा अपने बच्चों को, अपने स्टूडेंट को मोटिवेट करते थे डिबेटिंग के लिए या लिटरेरी वर्क के लिए। This was a time when Hindu society in Bengal was undergoing considerable turmoil. In 1828, Raja Ram Mohan Roy establishing the Brahma Samaj, जैसे कि आपको पता, राजा राम मोहन राव ने ब्रह्म समाज की स्थापना कर दी थी इंडिया में, which kept Hindu idea ideals but denied idolatries.
This result in in a blackish within orthodox Hindu society. और जो डेरोजियो थे वो जो ऑर्थोडॉक्स थे हिंदू सोसाइटी के या जो इनके मिथ्स थे उनको क्रिटिसाइज भी करते थे। Derozio help discussion the ideas and social changes already in the air. अब social changes in the air का क्या मीनिंग है कि किस तरह से जो सोसाइटी थी वो चेंज हो रही थी इन्वायरमेंट को देखकर, जो ब्रिटिश इन्वायरमेंट था उसकी वजह से। Despite his youth, he was considered a great scholar and a thinker. Within a short period, he drew around him a group of intelligent boys in college. और ये सिर्फ ऐसा नहीं था कि एक ग्रेट टीचर थे, ये एक थिंकर थे जो इनकी थिंकिंग पावर थी वो बहुत कह सकते हैं ब्रॉड थी और इन्होंने बहुत जल्दी एक ऐसा ग्रुप बना दिया था कॉलेज में बॉयज़ का जो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट या फिर जो इन डिबेट्स को हैंडल करते थे। He constantly encourage them to think freely और इनका जो मेन मोटिव आइडिया हम कह सकते हैं वो था कि बच्चों को टाइम देना, इनकरेज करना कि वो फ्रीली सोचें, टू क्वेश्चन, टू क्वेश्चन कि क्यों क्वेश्चन करें सोसाइटी से, टीचर से, जो भी नॉर्म्स बनाए गए, जो रूल्स बनाए गए, क्यों बनाए गए और कैसे बनाए गए। And not to accept anything blindly, कि कुछ भी चीज़ अगर आपको बोली जा रही है तो उसको ब्लाइंडली मत फॉलो करो, अंधों की तरह मत फॉलो करो। ये इनको कुछ बेसिक हम कह सकते हैं रूल्स थे, कुछ बेसिक टेक्निक्स थी जो इन्होंने बच्चों को सिखाई। His teaching inspire the development of spirit of liberty, equality and freedom. ये इनका आधार कह सकते हैं हम, liberty, equality and freedom. They also try to remove social evils, improve the condition of women and please in the liberty thoughts, freedom press. And freedom of press के ऊपर इन्होंने बात की कि जो प्रेस है, जो मीडिया है वो फ्री होनी चाहिए, उसे फ्रीडम होना चाहिए कि वो सच्चाई को लिखे, ट्रूथफुलनेस से अपना काम करे। और ये बात करते हैं जो सोशल और इसी मूवमेंट को जो इनका काम चल रहा था, जो इनका रिवोल्यूशन चल रहा था चेंजमेंट का, इसको यंग बंगाल मूवमेंट के नाम से जाना गया बाद में। ये जितनी भी क्वालिटीज़ डिस्कस की ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Due to blackish from conversing parent who dislike his wide ranging and open discussion of religious issues, Derozio was dismissed from his post in April 1831 shortly before his death. So college में इनको अपॉइंट तो किया गया था, लेकिन जब कॉलेज में देखा गया कि इनका जो एरिया है इनको डिसलाइक किया जाने लगा, क्योंकि जो ये बहुत ओपन माइंडेड थे, डिबेट को प्रेस करते थे, डिस्कशंस को प्रेस करते थे, रिलीजियस इश्यूज़ को उठाते थे, वुमेन की कंडीशंस पे बात करते थे, इंडिया की सोशल लेवल्स पे बात करते थे, बच्चों को बताते थे no to accept anything without questioning, blindly किसी को ट्रस्ट मत करो, ब्लाइंडली किसी चीज़ को एक्सेप्ट मत करो। तो जो कॉलेज है वो इनके अपोज में खड़ा हो गया और इनको इनकी पोस्ट से डिसमिस कर दिया गया इन 1831।
और इनकी डेथ हो गई थी थर्टी एट में। और इनके डेथ का रीज़न था And on that time, after his death, the members of the Young Bengal movement established a second society called the Society for the Acquisition of General Knowledge. Its main objective was to acquire and disseminate knowledge about the condition of the country. Country से रिलेटेड जो कंडीशंस है, जो उसकी नॉलेज है, उसको एक्सप्लोर करना। सो, ये था डेरोज़ियो के बारे में और।